हाँ तो नमस्कार प्यारे साथियों, dj sir classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है, अभिनंदन है। हम बात कर रहे थे राजस्थान के इतिहास की, और राजस्थान के इतिहास के अंतर्गत देखते हैं मिलेगा। तो आज हम बात करने जा रहे हैं प्यारे साथियों जालोर के इतिहास, जालोर का चौहान वंश, चौहान जालोर का चौहान वंश। और जालोर के चौहान वंश की बात करें तो प्यारे दोस्तों, जालोर का प्राचीन नाम जबालीपुर हुआ करता। यहाँ पर किसी समय में जबाली ऋषि हुआ करते थे और उनके नाम पर इनका नाम जबालीपुर पड़ गया। इस जो क्षेत्र है, ये जालोर जो क्षेत्र है प्यारे दोस्तों, यहाँ पर आसपास जाल के वृक्ष हुआ करते थे। किसके वृक्ष हुआ करते थे? जाल, जाल के वृक्ष हुआ करते थे। क्या हुआ करते थे? जाल के वृक्ष हुआ करते थे। और जाल के वृक्षों के कारण इस स्थान का नाम जालोर पड़ा। क्या पड़ा? जाल का मतलब होता है, जाल का मतलब जाल के वृक्ष होने के कारण इस स्थान का नाम क्या पड़ता है? जालोर पड़ जाता है। और यहाँ पर कहा जाता है जालोर की सीमा जिस वृक्षों से बनती है, जिन वृक्षों से, अर्थात जिन जो क्षेत्र, जिस क्षेत्र में जाल के वृक्ष पाए जाते हैं, क्षेत्र को क्या कहा गया? जालोर कहा गया। तो ये विशेष रूप से आपको ध्यान रखना, जालोर किसे कहा जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार से जालोर जो है, हम जालोर के चौहान वंश की बात करें, जालोर के चौहान वंश की स्थापना जो की जाती है कीर्तिपाल या केतु के द्वारा की जाती है। किसके द्वारा की जाती है? जालोर के चौहान वंश की स्थापना कहा जाता है ग्यारह सौ इक्यासी में। किसके द्वारा? नाडोल या पाली के शासक अलख के पुत्र, ठीक है, नाडोल पाली के शासक अलख के पुत्र को माना जाता है। और ये कीर्तिपाल और कीर्तिपाल या केतु के द्वारा इसकी स्थापना की जाती है। जालोर के चौहान वंश की स्थापना, जालोर के, जालोर के चौहान वंश की स्थापना, चौहान वंश की स्थापना, जालोर के चौहान वंश की स्थापना की जाती है कीर्तिपाल के द्वारा। के द्वारा की जाती है नाडोल के कीर्तिपाल, कीर्तिपाल के द्वारा की जाती है। कब की जाती है भाई? ग्यारह सौ इक्यासी में। कब की जाती है? ग्यारह सौ इक्यासी ईस्वी में जालोर के चौहान वंश की स्थापना कर दी जाती है कीर्तिपाल के द्वारा। कहा जाता है कि ये पाली नाडोल की जो शाखा थी वहां चलकर आया था और यहाँ आकर जालोर में चौहान वंश की स्थापना कर देता। अब कंडीशन क्या होती है भाई? कंडीशन ये होती है कि यहाँ पर, कहाँ पर जालोर की बात करें प्यारे दोस्तों, नैणसी ने कीर्तिपाल को एक महान राजा कहा। मोहनोत नैणसी की बात करें, इतिहासकार हुए हमारे राजस्थान के, बहुत महत्वपूर्ण इतिहासकार रहे हैं। मोहनोत नैणसी के बारे में बात करें तो नैणसी ने अपनी ख्यात में, नैणसी की ख्यात में इनको महत्वपूर्ण राजा या प्रतापी शासक कहकर संबोधित किया कि तू एक महान राजा कहा। नैणसी ने कीर्तिपाल को, इसकी बात करें, नैणसी ने नैणसी ने कीर्तिपाल को कहा कि, नैणसी ने कीर्तिपाल को कहा कहा कि कीतु कीतु कीर्तिपाल को कीतु कहा गया, कि तू एक महान शासक है, महान शासक था या रहा है। ठीक है, तो क्या था भाई, एक महान शासक बनाया गया किसके द्वारा? मोहनोत द्वारा। और इसके लिए कहा जाता है कि, कि कीर्तिपाल एक महान शासक के रूप में उभर कर सामने आता है। ये कहने वाले कौन थे? अपने नैणसी ख्यात में नैणसी कहते हैं। इसके पश्चात बात करें तो ज्यादा तो जिक्र नहीं मिलता है प्यारे दोस्तों। अब कंडीशन क्या होती है कि सोलह सौ सॉरी ग्यारह सौ बयासी में समर सिंह शासक बन जाता है। ये थोड़ी कुछ समय तक शासक रहता है, बाद यहाँ का जो शासक बनता है, बात करें यहाँ का जो शासक बनता है समर सिंह, कौन बन जाता है? समर सिंह शासक बन जाता है। और समर सिंह भी कुछ ही समय तक रहता है। और समर सिंह शासक बन जाने के पश्चात कौन बना? समर सिंह। समर सिंह ग्यारह सौ बयासी में शासक बनता है। ग्यारह सौ बयासी लेकर बारह सौ पाँच तक शासन करता है। कहाँ तक शासन करता है अभी? बारह सौ पाँच तक शासन करता है समर सिंह। और समर सिंह के काल में क्या घटनाएं घटित होती है प्यारे दोस्तों, अपनी पुत्री लीला देवी का विवाह ये गुजरात के शासक भीमदेव सेकंड से करता है। क्या करता है? गुजरात के शासक भीमदेव सेकंड से करता है कौन? समर सिंह। अर्थात गुजरात के साथ संबंध स्थापित करता है। ये हमें इसके साम्राज्य से जानकारी मिलती है। इसका पड़ोसी राज्य गुजरात था और इससे संबंध स्थापित करने की जानकारी मिलती है। इसके बाद जो शासक बनता है प्यारे दोस्तों, उदय सिंह शासक बनता है। और उदय सिंह जो शासक रहता है कहाँ तक रहता है? उदय सिंह जो शासक रहता है ये बारह सौ पाँच में शासक बन जाता है। कहाँ से? बारह सौ पाँच से लेकर बारह सौ सत्तावन तक शासन रहता है, करता है। कहाँ का? जालोर का।
बारह सौ सत्तावन शासन करने के पश्चात प्यारे दोस्तों क्या कहा जाता है कि इसके गुजरात के लवण प्रसाद को हराया था। गुजरात का शासक था लवण प्रसाद, उनको हराकर उनके ऊपर विजय प्राप्त करने का जानकारी मिलती है। यानी कि पहले तो संबंध अच्छे बनाए, फिर यहाँ पर दूसरा जो शासक बना प्यारे दोस्तों उदय सिंह शासक बना, उसको गुजरात के लवण प्रसाद को हराकर उस पर शासन स्थापित करने की जानकारी हमें यहाँ से मिलती है। इसके पश्चात जो शासक बनता है वो बनता है, कौन बनता है? चोचिंग देव। कौन बनता है? या चाचिंग देव, जिनको कहकर संबोधित किया जाता है। चाचिंग देव शासक बनता है और चाचिंग देव शासक बनने के पश्चात ये सत्तावन से लेकर बयासी तक, बारह सौ सत्तावन में शासक बनता है और बारह सौ बयासी ये शासन करता है। कहां तक शासन करता है? बारह सौ सत्तावन से लेकर बारह सौ बयासी तक ये शासन करता है। कौन? चाचिंग देव। और चाचिंग देव के समकालीन जो दिल्ली में शासक हुआ करता था प्यारे दोस्तों बलबन था। चाचिंग देव की समकालीन दिल्ली का जो शासक माना जाता है वो बलबन माना जाता है। और बलबन में थे और एक और जो इसके पश्चात जो शासक बन जाता है नासिरुद्दीन। कौन बन जाता है? नासिरुद्दीन शासक बन जाता है। इनके कुछ मतभेद रहे इसके टाइम पे और वो हमें जानकारी यहाँ से। इसके बाद जो शासक बनता है सामंत सिंह, कोई विशेष जानकारियां इनसे नहीं मिलती भाई। सामंत सिंह शासक बनता है और सामंत सिंह की बात करें तो बारह सौ बयासी से लेकर तेरह सौ पांच तक, कहाँ तक सामंत सिंह यहाँ का शासक बन जाता है। सामंत सिंह यहाँ का शासक बारह सौ पांच से लेकर, सॉरी, बारह सौ बयासी से लेकर तेरह सौ पांच तक शासन करता है। कहाँ तक शासन करता है? तेरह सौ पांच तक शासन करता है। इसके बारे में भी हमें चाचिंग देव का पुत्र कानड़ देव चौहान बनता है। कौन? अर्थात चाचिंग देव कानड़ देव चौहान का पिता माना जाता है और कानड़ देव चौहान को यहाँ का सबसे प्रतापी शासक माना जाता है। किसका? इसके बाद जो है शासक बनता है कानड़ देव चौहान बनता है। कौन बनता है भाई? कानड़ देव चौहान राजा बनता है। और कानड़ देव चौहान के बारे में हम काफी सारी जानकारियां मिलती हैं प्यारे दोस्तों। क्या क्या जानकारियां मिलती है इसके बारे में पढ़। कानड़ देव चौहान तेरह सौ पांच में शासक बनता है। कब बनता है भाई? तेरह सौ पांच में शासक बन जाता है और तेरह सौ पांच में शासक बनने के पश्चात तेरह सौ ग्यारह तक शासन करता है। कहां तक शासन करता है? तेरह सौ ग्यारह तक शासन करता है। कहां तक? कानड़ देव चौहान की बात करें, कानड़ देव चौहान, कानड़ देव चौहान, कानड़ देव चौहान और कानड़ देव चौहान तेरह सौ पांच में शासक बनता है। कब बनता है भाई? तेरह सौ पांच में शासक बनता है। तेरह सौ पांच ईस्वी शासक बनता है। कहां तक रहता है? तेरह सौ ग्यारह तक, जब अलाउद्दीन खिलजी पर आक्रमण करता है। ठीक है, जहां पर इसी के शासन के अधीन आ जाता है एक तो जालोर दुर्ग। किसकी बात करें? प्राचीन दुर्ग माना जाता है जालोर दुर्ग। जालोर दुर्ग कहा जाता है कि नागभट्ट प्रथम के द्वारा इसका जो प्राचीन दुर्ग माना जाता है उसका यहाँ पर जबालीपुर के नाम से या जमालीपुर के नाम से जाना जाता था प्यारे दोस्तों। जालोर को और किस नाम से जाना जाता है प्यारे दोस्तों? यहाँ पर जो दुर्ग है उसे सुवर्णगिरी के नाम से जाना, के नाम से जाना जाता है, सुवर्णगिरी के नाम से जाना जाता है। और जालोर के दुर्ग के बारे में कहा जाता है कि इसके लिए ऐसी मान्यता है कि ये बहुत सुदृढ़ दुर्ग माना जाता है।
इसके दरवाजे कभी दुश्मनों के द्वारा नहीं खुले, मान्यता है जालोर दुर्ग। अलाउद्दीन खिलजी का आक्रमण करने के लिए इस पर आता है, आगे चर्चाएं करेंगे। सबसे पहले तो किसकी, कान्हड़देव की चर्चाएं करते हैं। कान्हड़देव प्रबंध और कान्हड़देव प्रबंध से हमें इसके बारे में जानकारी मिलती है। कान्हड़देव प्रबंध जो ग्रंथ मिलता है हमें वो पद्मनाभ का, कवि पद्मनाभ का ग्रंथ कान्हड़देव प्रबंध माना जाता है। और कान्हड़देव प्रबंध से किसके बारे में हमें जानकारी मिलती है? कान्हड़देव प्रबंध से हमें कान्हड़देव के बारे में जानकारी मिलती है, या जालोर के शासनकाल के बारे में, या जालोर के बारे में हमें जानकारियां प्राप्त, तो पद्मनाभ की रचना मानी जाती है। यहाँ ध्यान रखिएगा के बारे में जो जानकारियां मिलती है कहाँ से मिलती हुई, यहाँ ध्यान रखिएगा कान्हड़ दे प्रबंध, कान्हड़देव प्रबंध ये रचना किसकी है? ये रचना है कवि पद्मनाभ की, पद्मनाभ की रचना किसने की? कान्हड़देव प्रबंध की रचना पद्मनाभ के द्वारा की जाती है। और कान्हड़देव प्रबंध के अनुसार अलाउद्दीन अलाउद्दीन की सेना को गुजरात जाते समय कान्हड़देव रास्ते में, यानी कान्हड़देव ने रास्ता नहीं दिया था, यानी कि ये अपने राज्य से नहीं निकल देता है, नहीं निकलने देता है। ऐसी घटना का विवरण हमें कहाँ पर मिलता है? तो इससे जानकारी मिलती है। क्या जानकारी मिलती है प्यारे दोस्तों? इससे हमें जो जानकारी मिलती है कान्हड़देव प्रबंध से कि अलाउद्दीन की सेना जब गुजरात जा रही थी, रास्ता नहीं दिया कान्हड़देव। कान्हड़देव प्रबंध के अनुसार अनुसार अलाउद्दीन की खिलजी अलाउद्दीन अलाउद्दीन खिलजी खिलजी की सेना जब गुजरात जा रही थी, गुजरात जा रही थी तो कान्हड़देव ने अपने राज्य से से रास्ता नहीं दिया था, रास्ता नहीं दिया था, अर्थात अपने राज्य से नहीं निकलने दिया, ठीक है। और अगर निकल कर जाते हो तो आपको कर देना पड़ेगा, टैक्स देना पड़ेगा, उसके बावजूद उसके बाद आप यहाँ से, ऐसा किसने कहा था? मना कर दिया था कान्हड़देव ने, तो मना कर दिया था कि आप यहाँ से जा ही नहीं सकते।
जब गुजरात लूट कर आ रही थी सेना तो सिवाना होते हुए आ रही थी। कहां से आती है? गुजरात को लूट कर जब सेना आती है तो वो सेना सिवाना होते हुए आती है। और सिवाना पर भी पता है आपको कि इसका अधिकार हुआ करता था। सिवाना पर भी इसी का अधिकार, यानी कि इसका अधिकार जालोर का ही अधिपत्य हुआ करता था, जिसने अपने छोटे भाई या फिर अपने परिवार वाले को जन को दे रखा था। प्यारे दोस्त, अब कंडीशन क्या होती है यहाँ पर? वीरमदेव सोनगरारी बात, ये भी पद्मनाभ की है। दूसरी रचना बात करें तो पद्मनाभ की जो रचना है प्यारे दोस्तों, वीरमदेव, वीरम देव सोनगरा, वीरमदेव सोनगरा री बात, री बात, ये भी रचना किसकी है? पद्मनाभ की है। इनसे भी कहाँ की जानकारी मिलती है हमें, इससे भी हमें जालोर के इतिहास के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। इसके बाद फरिश्ता के अनुसार अलाउद्दीन खिलजी ने तेरह सौ पाँच में, तेरह सौ पाँच ईस्वी में ऐन उल मुल्क को भेजा था, कान्हड़ देव से संधि कर ली थी और इस संधि के तहत, संधि के तहत खिलजी के दरबार में चला गया और वहां पर चुनौती देकर वापस आया। और खिलजी व कान्हड़ देव के मध्य युद्ध का कारण साम्राज्य विस्तार था भाई। और कहा जाता है प्यारे दोस्तों, खिलजी ने गुजरात जा रही सेना को रोक लिया। ठीक है, चलेगा। और क्या बातें हैं, नेक्स्ट बात, एक कहानी हमें मिलती है प्रेम कहानी, और प्रेम कहानी का जो जिक्र करता है कौन करता है भाई? नैणसी। कौन करता है? नैणसी जिक्र करता है। और नैणसी क्या जिक्र करता है? मुहणोत नैणसी के अनुसार, मुहणोत नैणसी, मुहणोत नैणसी, मुहणोत नैणसी अलाउद्दीन खिलजी के जालोर आक्रमण का कारण, मुहणोत नैणसी अलाउद्दीन खिलजी के जालोर आक्रमण का कारण क्या मानता है प्यारे दोस्त? वो जो मानता है यहां पर ये मानता है कि अलाउद्दीन खिलजी की पुत्री कौन? अलाउद्दीन, अलाउद्दीन खिलजी की पुत्री, अलाउद्दीन खिलजी की पुत्री थी और पुत्री कौन थी भाई? फिरोजा, फिरोजा। और कान्हड़ देव का पुत्र था, किसका? कान्हड़ देव का, कान्हड़ देव का पुत्र वीरमदेव, वीरमदेव। इन दोनों के मध्य प्रेम कहानी, इन दोनों के मध्य क्या प्रेम कहानी को इसका क्या मानता है प्यारे दोस्तों? इसका जो है कारण मानता है। क्या है प्रेम कहानी, सुनिए।
प्रेम कहानी यह है कि कहा जाता है कि जो प्रारंभिक अवस्था में है कान्हड़देव और अलाउद्दीन खिलजी के संबंध अच्छे रहते हैं, और संबंध अच्छे रहते हैं तो कहा जाता है कि ये कई बार अलाउद्दीन खिलजी कई बार इसको पत्र लिखकर कहता है कि आकर मेरे साम्राज्य में उपस्थित हो, लेकिन कहा जाता है कि ये जो है कान्हड़देव चौहान कभी नहीं गया, और नहीं गया तो कहा जाता है हाँ, ने बार बार पत्र लिखना प्रारंभ किया तो एक दिन सोचता है कि भाई बार बार कर, कर रहा है मित्रता, बस अपना व्यवहार है ही सही, तो उस मित्रता को निभाने के खातिर प्यारे दोस्तों क्या करता है कि अपने पुत्र वीरमदेव को कहाँ भेज देता है, ये अलाउद्दीन खिलजी के दरबार में भेज देता है। और अलाउद्दीन खिलजी के दरबार में भेज देने के पश्चात प्यारे दोस्तों अब वीरमदेव था बड़ा अच्छा सुंदर नवयुवक था भाई, कट्टा कट्टा बढ़िया सात फीट का हाइट वाला, साढ़े सात फीट का हाइट वाला व्यक्ति, बढ़िया नौजवान सुंदर राजपूत नौजवान था प्यारे दोस्तों। के बारे में कहा जाता है कि बहुत तेजवान, गौरववान, शौर्यवान और वीरता पूर्वक, वीरता बल दृष्टि सारी दृष्टि से महत्वपूर्ण था और बड़ा सुंदर था। ये अलाउद्दीन खिलजी के दास दरबार में उपस्थित होता है कौन? वीरमदेव। और वीरमदेव राज दरबार में उपस्थित होता है। अब वीरमदेव उपस्थित होने के पश्चात प्यारे दोस्तों वहां पर राज दरबार लगता है। उसी राज दरबार के दौरान अलाउद्दीन खिलजी की पुत्री फिरोजा को देख लेती, वीरमदेव को देख लेती। वीरमदेव को जब देख लेती है, देख लेने के पश्चात कहा जाता है कि उसको वहीं पर उस पर मोहित हो जाती है। ये इतना सुंदर ब्यूटीफुल आदमी था भाई, मस्त आदमी, हैंडसम बंदा था, और उस पर फिरोजा मोहित हो जाती है। और फिरोजा मोहित हो जाने के पश्चात ये अपने पापा से कहती है कि ब्याह करूंगा तो इसी, शादी करूंगा तो इससे करूंगा। लेकिन अलाउद्दीन खिलजी उसको मना कर देता है कि नहीं, कि हमारे राजपूतों से विवाह हो ही नहीं सकता, कि मना कर देता है। लेकिन वो नाराज हो जाती है। नाराज हो जाती है तो कहा जाता है कि ये वीरमदेव के सामने कमल फूल लेकर, गुलाब का फूल लेकर पहुंचती कि, कि मेरा प्रपोजल स्वीकार करो, लेकिन वीरमदेव मना कर देता। क्या करता है प्यारे दोस्त? वीरमदेव मना कर देता है कि राजपूती योद्धा हूं मैं, और राजपूत की विवाह राजपूतों के साथ होगी, साथ तो संभव ही नहीं है। इसके साथ तेरे साथ तो संभव नहीं है। और एक बार पिता से भी पूछी जाएगी और घर वाले जो सहमति देंगे वो किया जाएगा। मना कर दिया। मना कर देने के पश्चात क्या होता है प्यारे दोस्त, लाल ताती हो जाती है, अर्थात गर्म हो जाती है। कौन? फिरोजा। और फिरोजा अपने पास पास से कहती है जाकर कि भाई ये नाटक कर रहा है, नाटक कर रहा है कि मेरे से विवाह करने से मना कर दिया इसने, मना कर दिया। तो अलाउद्दीन खिलजी ने समझाया उसको, समझ में नहीं आया कि नहीं कि विवाह होगा तो उसी राज दरबार में तो हाँ हूं जो भी करके ये वापस आ जाता है अपने जहां पर उसका निवास स्थान था वहां आ जाता है। आ जाने के पश्चात प्यारे दोस्तों कंडीशन क्या होती है, रात में गोबुले पैक करता है, अपने कपड़े वपड़े वस्त्र वस्त्र पैक करता है, पैक करके जालोर कहाँ जाता है?
जालोर आ जाता है। और जालोर आ जाने के पश्चात प्यारे दोस्तों क्या कंडीशन होती है? कंडीशन ये होती है कि जालोर आ जाने के पश्चात ये फिरोजा नाराज हो जाती है, उससे इससे जबरदस्ती नाराज होती है और नाराज होकर कहा जाता है अपनी सेना लेकर, कौन? फिरोजा। फिरोजा अपनी सेना लेकर कहां पर आ जाती है? जालोर पर आक्रमण करने के लिए आ जाती है। कहां जाती है? जालोर पर आक्रमण करने के लिए आ जाती है। और जालोर पर आक्रमण करने के लिए जब आती है तो कान्हड़देव ने सोचा कि लड़की एकाएक को आक्रमण करते हैं और कहा जाता है इसका जोरदार भव्य स्वागत किया जाता है। किसके द्वारा? कान्हड़देव के द्वारा। राजपूती शाही ठाट बाट से इसका स्वागत किया जाता है। और स्वागत करने के पश्चात प्यारे दोस्तों अब ये मन में ठेस भी पूछती है, एक तरफ खुशी भी होती है, खुशी भी होती है फिर फिरोजा को कि मेरा इतना जबरदस्त स्वागत किया गया और इस खुशी से फूली नहीं समाती, ठीक है, और वापस लौट जाती, बिना युद्ध किए हुए वापस लौट जाती। जब बिना युद्ध किए हुए ये वापस दिल्ली लौट जाती, लौट जाने के पश्चात वहां पर जाकर अपनी इसकी फिरोजा की दाई माँ थी गुलविस्त, इसकी फिरोजा और फिरोजा की दाई थी कौन थी? दाई माँ की दाई माँ थी कौन थी? गुलविस्त। कौन थी? गुलविस्त इसकी दाई माँ थी। फिरोजा की दाई माँ गुलविस्त थी। और गुलविस्त के बारे में कहा जाता है कि ये उससे हालचाल पूछती जाते ही कि भाई कैसे हुआ, क्या हुआ, युद्ध में कौन जीता कौन हारा, तो ये मना कर देती है कि मैं तो युद्ध ही नहीं किया और इतने शाही ठाट बाट से मेरा स्वागत किया कि मैं वापस ही लौट आई। कि ये मेरी बेटी का इतना अपमान और किस किस द्वारा? जालोर वालों के द्वारा। और कहा जाता है कि गुलविस्त, ये गुलविस्त सेना लेकर आ जाती है। कहाँ जाती है? जालोर आ जाती है। गुलविस्त सेना लेकर जालोर आ जाती है। और जालोर आ जाने के पश्चात प्यारे दोस्तों यहाँ पर युद्ध होता है। क्या होता है? युद्ध होता है। और इस युद्ध के दौरान के दौरान प्यारे दोस्तों, इस के दौरान भयंकर युद्ध होता है। और भयंकर युद्ध होने के पश्चात क्या होता है, कुछ इतिहासकार मानते हैं कि वीरमदेव वीर गति को प्राप्त हो जाता है और इसकी पार्थिव देव को उठाकर गुलविस्त कहाँ दिल्ली ले जाती है और शाही ठाट बाट से इसका अंतिम संस्कार किया जाता है। अंतिम संस्कार करने के पश्चात ये फिरोजा यमुना में कूद टांग लगा लेती है और अपनी इले लीला समाप्त, अपने आप को समाप्त कर देती है। जब प्यार नहीं मिला तो कहा जाता है प्यारे दोस्त तो ये भी कूद कर जान दे देती। कुछ इतिहासकार मानते हैं कि ये यहाँ पर नहीं मरा था, के बाद जो अलाउद्दीन खिलजी है आप लड़ेगा, लड़ने के पश्चात यहाँ से भाग जाता है। भाग जाने के पश्चात कुशाल माता के मंदिर में जाकर जाता है और वहाँ पर भी समय पश्चात इसको बंदी बना।
के घाट उतार दिया जाता है, बाद में मौत के घाट उतार दिया जाता है प्यारे दोस्तों। तो ये ऐसी हमें जानकारियां मिलती है। चलेगा, यहाँ पर क्या ध्यान, ध्यान देना है प्यारे दोस्तों कि यहाँ पर गुलबिस्त के द्वारा आक्रमण किया गया। तो गुलबिस्त किसकी दाई माँ है? फिरोजा की दाई माँ है। ठीक है, फिरोजा जो इसकी अलाउद्दीन खिलजी की पुत्री है। और ये प्रेम कहानी की जानकारी कौन देता है? मुनोत ने। समझ में आ गया? जब इसका विवाह नहीं होता है तो कहा जाता है एक तो युद्ध का जालोर पर आक्रमण, युद्ध का कारण अलाउद्दीन खिलजी के जालोर पर आक्रमण करने का कारण एक तो ये माना जाता है पूरी कहानी। चलेगा, आगे बात करते हैं प्यारे दोस्तों। फरिश्ता कहता है, कौन? इतिहासकार फरिश्ता। और फरिश्ता क्या कहता है भाई? फरिश्ता के अनुसार अलाउद्दीन खिलजी से तेरह सौ पांच में पांच में ऐन उल मुल्क को भेजा और कानौड़ देश से संधि कर ली। क्या कर ली भाई? के अनुसार, फरिश्ता के अनुसार, के अनुसार फरिश्ता के अनुसार अलाउद्दीन खिलजी ने, इसने अलाउद्दीन खिलजी ने, अलाउद्दीन खिलजी ने तेरह सौ पांच में, तेरह सौ पांच में ऐन उल मुल्क को, ऐन उल मुल्क को कान्हड़ देव के पास भेजा, पास भेजा और संधि कर ली, और संधि कर ली। ठीक है, ये जानकारी कौन देता है हमें? फरिश्ता के अनुसार ये जानकारी मिलती है प्यारे दोस्तों। संधि के तहत खिलजी ने खिलजी के दरबार में चला गया और वहां पर चुनौती देकर वापस आ गया। वहीं पर धमकी दे आया कि ऐसा माना जाता है संधि के तहत जो वीरमदेव है या फिर कान्हड़देव चौहान है, ये संधि के तहत कहाँ चला गया था? ये राज दरबार में उपस्थित हुआ किसके? अलाउद्दीन खिलजी के दरबार में उपस्थित हुआ और अलाउद्दीन खिलजी कहा जाता है राजपूती शासकों की बुराइयां करने लगा। कहाँ पर? अपने राज दरबार में बैठकर अपने राज राजपूत शासकों की उनकी बुराइयां करने लगा। बुराइयां करती सुन ये कह देता है कि अलाउद्दीन खिलजी जब बुराइयां कर रहा था तो वीरमदेव ये आपका कान्हड़देव चौहान खड़ा होता है और वहीं पर अलाउद्दीन खिलजी को धमकी दे देता है, एक तो ढंग से रहो, भरा बुला भला बुरा मत कहो और प्रेम से काम लो, कोई दिक्कत नहीं है कि हम जैसे भी है वैसे ठीक है, और लेकिन आपको हमारा अपमान करने का कोई अधिकार नहीं है। और ऐसा कहकर ये वापस लौट आता।
दरबार में उपस्थित होने के बाद कौन जगह तो वीरमदेव मानते हैं, कुछ जगह कानड़देव चौहान लिखा हुआ है प्यारे दोस्तों। ये दोनों पिता पुत्र कहा जाता है कि वहां लौट आता है नाराज होकर, और लौट आने के पश्चात ये भी युद्ध का कारण माना जाता है। क्या माना जाता है? ठीक है। और इसी के चलते हुए बाद में कालांतर में अलाउद्दीन खिलजी की सेना गुजरात को लूटने के लिए जा रही थी। अलाउद्दीन खिलजी की सेना कहाँ जा रही थी? गुजरात को लूटने के लिए, गुजरात पर आक्रमण करने के लिए जा रही थी। अब आपको पता है प्यारे दोस्तों, ये राजस्थान है, ये राजस्थान की लोकेशन है, यहाँ पर गुजरात की लोकेशन, ठीक है। अब यहाँ पर जालोर की लोकेशन है और यहाँ पर दिल्ली की लोकेशन है। यहाँ से सेना इस तरीके से जा रही थी, तो जालोर से पास नहीं होने दा, जालोर से सेना निकलकर जा रही थी तो सेना को पास नहीं होने देता। क्या पास नहीं करता, यानी कि सेना को क्या नहीं करता, वहां से निकलने से रोक लगा देता है, पाबंदी लगाता है। कौन? कानड़देव चौहान सेना को पार नहीं होने देता। और यहाँ पर ये सेना फिर घूम कर कहा जाता है मेवाड़ से होकर, कहाँ से निकल कर जाती है? और मेवाड़ से होकर निकल कर जाती है और मेवाड़ में प्रवेश तो कर लेती है, और प्रवेश करने के पश्चात वहां के शासक के द्वारा के द्वारा प्यारे दोस्तों वहां के शासक के द्वारा इनसे कर या टैक्स वसूला जाता है निकलने का। ये मेवाड़ के शासक, ठीक है, मेवाड़ के शासक के द्वारा टैक्स वसूला जाता है और टैक्स वसूलने के कारण प्यारे दोस्तों ये अलाउद्दीन खिलजी से टैक्स वसूल। चलिए अब लूट कर आ गई, कहां पर आ गई भाई? लूट कर सेना जब गुजरात चली गई, लूट लूटा के वापस आ रही थी, और वापस आने के पश्चात यहीं पर जालोर के पड़ोस में ही पड़ता है सिवाना। कौन सा पड़ता है भाई? सिवाना। भाई जालोर वाला प्रवेश नहीं देने दे रहा, तो यहाँ पर इधर तो सिवाना और इधर कौन सा सिवाना बाड़मेर में पड़ता है और जालोर, ठीक है, ये जालोर और ये सिवाना। सिवाना से कहां से? सिवाना से की बात करें प्यारे दोस्तों, सिवाना से होती हुई इस सेना प्रवेश कर लेती है सिवाना में, और सिवाना में प्रवेश करने के बाद प्यारे दोस्तों यहाँ पर धन का बंटवारा करते रहे। यहाँ पर कुछ अफगानी सैनिकों द्वारा कहा जाता है कि जो इसका अलाउद्दीन खिलजी का सेनापति हुआ करता था उलुगू खां और नुसरत खां, इनके द्वारा यहाँ पर बंटवारा किया जा रहा था और कुछ अफगानी सैनिक थे सैनिक थे कहा जाता है, और इनमें कहा जाता है झगड़ा होता है इस धन को लेकर, और धन को लेकर झगड़ा हो जाता है तो यहाँ पर कौन आता है? कानड़देव चौहान की सेना आती है और कहा जाता है कि इसको पूरे धन को लूट लेती है, लूट के माल को खुद लूट कर ले जाती है। ले जाने के पश्चात ये वापस खाली हाथ कहां पर पहुंचते हैं?
दिल्ली पहुंचते हैं प्यारे दोस्तों, अलाउद्दीन खिलजी के पास खाली हाथ पहुंचते हैं। तो एक कारण ये भी माना जाता है कि अलाउद्दीन खिलजी ने की जो सेना है गुजरात के लूट के माल को लेकर आ रही थी, सिवाना से गुजर रही थी, तो टैक्स भी वसूलता है। टैक्स वसूल के बावजूद यहाँ पर प्यारे दोस्तों क्या कंडीशन होती है, कंडीशन ये होती है कि वो लूट का माल जो लेकर आया था गुजरात में, जो शिवलिंग का जो सोमदेव के मंदिर था उसको लूट कर आए थे, शिवलिंग के टुकड़ों को ये ले लेते हैं। कौन ले लेते हैं? कान्हड़दे ले लेता है और कहा जाता है कि यहाँ पर स्थापित करवाने का कार्य भी करता है। कौन ले लेता है भाई? इससे कान्हड़दे शिवलिंग के टुकड़ों को ले लेता है, ठीक है प्यारे दोस्तों, और धन को भी लूट लेता है कान्हड़दे, याद रखना। और ये धन को लूट लेने का एक कारण युद्ध का ये भी माना जाता है कि भाई इस कारण युद्ध किया था। आगे बात करें, आगे बात करें तो प्यारे दोस्तों कान्हड़दे, ठीक है, तो यहां पर जो कान्हड़दे ने सेना भेजी थी उसका जेता देवड़ा नेतृत्व कर रहे थे। कौन? जेता देवड़ा। जेता देवड़ा के नेतृत्व में सेना भेजकर इसको लूट के माल को लूट लिया। अलाउद्दीन खिलजी की सेना से, से अलाउद्दीन अलाउद्दीन खिलजी की सेना पर आक्रमण कर कर लूट के माल को लूट लिया। लूट के माल को कान्हड़दे की सेना ने लूट लिया, सेना ने लूटा। ठीक है दोस्तों, इस प्रकार से ये लूट लेता है। लूट लेने के पश्चात ये युद्ध का कारण ये भी बन जाता है। चलिए आगे बात करते हैं तो सिवाना, और सिवाना की बात करते हैं, सिवाना पर भी किसका अधिकार हुआ करता था यहाँ पर, और सिवाना पे कहा जाता है कि प्यारे दोस्तों सिवाना, सिवाना जो दुर्ग था वैसे तो बाड़मेर में पड़ता है। कहाँ पड़ता है प्यारे दोस्तों? सिवाना, सिवाना बाड़मेर में पड़ता है। सिवाना, सिवाना का दुर्ग, सिवाना, और सिवाना का कहा जाता है कि आक्रमण करता है। सिवाना का जो शाखा है प्यारे दोस्तों वो बात करें सिवाना का शाखा कब होता है भाई? तेरह सौ आठ में। कब? तेरह सौ आठ में सिवाना के ऊपर अलाउद्दीन खिलजी आक्रमण करता है। और दो जुलाई, कब की बात करें? दो जुलाई, दो जुलाई तेरह सौ आठ, दो जुलाई तेरह सौ आठ को अलाउद्दीन खिलजी कमालुद्दीन गुर्ग के नेतृत्व का सेनापति कौन था? कमालुद्दीन गुर्ग के नेतृत्व में सिवाना पर आक्रमण कर देता है। पहला बदला किससे लेना चाहता है? जो लूट का माल था तो इसे चाहता था और सिवाना के ऊपर आक्रमण कर देता है। कौन? कमालुद्दीन गुर्ग के नेतृत्व में अलाउद्दीन। ठीक है।
चलिएगा भाई, यहां पर सिवाना पर आक्रमण करने के पश्चात प्यारे दोस्तों कमालुद्दीन गुर्ग, यहां पर किस किस के मध्य होता है सैनिक, यहां पर क्या कंडीशन होती है देखिए, कई दिनों तक ये घेरा बना रहता है। कौन? कमालुद्दीन गुर्ग। यहां पर अलाउद्दीन खिलजी का सेनापति कौन था? इसकी अलाउद्दीन, अलाउद्दीन का सेनापति, सेनापति कौन था भाई? सेनापति था कमालुद्दीन गुर्ग। कमालुद्दीन गुर्ग, कमालुद्दीन गुर्ग यहाँ का सेनापति था। और यहाँ का सेनापति होने के पश्चात प्यारे दोस्तों इधर कौन था? यहाँ पर जो सिवाना का शासक था, कहाँ का? सिवाना का शासक, यहाँ का शासक था। इस समय यहाँ पर किसको नियुक्त कर रखा था? यहाँ का शासक था शीतल देव। कौन था? शीतल देव। शीतल देव चौहान यहाँ का शासक हुआ करता था सिवाना का। और सिवाना का शासक होने के बावजूद प्यारे दोस्तों क्या कंडीशन होती है कि ये इसके पास कूटनीतिक चाल चलता है। कूटनीतिक चाल चलने के पश्चात प्यारे दोस्तों ये संधि के बहाने कहता है कि अपने एक सैनिक और को भेज, और संधि के बहाने कहा जाता है कि भावला नामक सैनिक को, किसको? शीतलदेव चौहान था वर्सेज किसके बीच होता है ये युद्ध? कमालुद्दीन गुर्ग और शीतलदेव। यहां पर भावला नामक सैनिक, कौन? भावला नामक नामक सैनिक के विश्वासघात के कारण, के विश्वासघात कारण कमालुद्दीन गुर्ग विजय हुआ। गुर्ग विजय हुआ। कैसे किया देखिए ध्यान से सुनिए। जब ये इसको सिवाना दुर्ग पर आक्रमण करता है, आक्रमण को नहीं जीत पाता तो कहा जाता है कि ये तो भावले को अपनी ओर मिला दे। यहाँ का जो भावला नामक सैनिक था उसको कमालुद्दीन गुर्ग अपनी सेना में मिला लेता है और सेना में मिला लेने के पश्चात सारे के सारे राज ये खोल देता है। और खोल देने के पश्चात प्यारे दोस्तों सारे दुर्ग के राज खोल देता है, किस ओर से आक्रमण किया जाए, किस प्रकार से इसको जीता जाए, ये सारे के सारे आक्रमण के राज खोल देता है। खोल देने के पश्चात प्यारे दोस्तों क्या होता है कि ये इसकी सहायता से, भावले की सहायता से कौन, भावला जो है गाय का रक्त, यहाँ पर जो पानी के स्रोत थे उनमें गायों का रक्त मिला देता है, जो भोजन सामग्री थी उसमें कहा जाता है हड्डियों का चूरा मिलवा देता है।
और यही कृत्य रणथंभौर में किया गया था, ठीक है। और प्यारे दोस्तों क्या कंडीशन होती है कि यहाँ पर अब सैनिकों ने सोचा कि यहाँ पर भूखे मरने से तो अच्छा है कि युद्ध लड़कर मरे, यहाँ पर भूखे मरने से तो अच्छा है तो लड़कर मरे। तो कहा जाता है सिवाना दुर्ग के गेट खोल दिया जाता है और भयंकर युद्ध होता है। भयंकर युद्ध होने के पश्चात प्यारे दोस्तों किस किस के नेतृत्व में, शीतलदेव और कमालुद्दीन गुर्ग के नेतृत्व में कहा जाता है कि यहाँ पर किसकी विजय हो जाती है। अंत में शीतलदेव वीरगति को प्राप्त होता है और शीतलदेव वीरगति को प्राप्त होने के पश्चात इसकी पत्नी मैणादे के द्वारा क्या किया जाता है, क्या किया जाता है, शीतलदेव केसरिया करता है। कौन करता है भाई? शीतलदेव। यहाँ पर शीतलदेव केसरिया करता है और शीतलदेव केसरिया करने के पश्चात इसकी पत्नी मैणादे के नेतृत्व में जोहर किया जाता है, जो इतिहास जगत में शासक का कहलाता है। क्या कहलाता है? सिवाना का शासक का कहलाता है, ठीक है। तो केसरिया, केसरिया यानी कि युद्ध में जाने से पहले जो सैनिक वेशभूषा या युद्ध की वेशभूषा धारण करके राज तिलक करके उसको युद्ध क्षेत्र में भेज दिया जाता है तो वो तो केसरिया कहलाता है। और युद्ध क्षेत्र में जाने के बाद वीर गति को प्राप्त हो जाता है कोई शासक, वो क्या कहलाता है? केसरिया। और उसकी मृत्यु के बाद जो उसकी पत्नी आग में जलकर अपनी यह लीला समाप्त कर देती या अपने आप को समाप्त कर देती अपनी आत्मरक्षा के लिए या फिर अपनी इज्जत को बचाने के लिए आग में जला देती है, जोहर। ये दोनों मिलाकर एक शाखा कहलाती है, तो ठीक ना। केसरिया किसने किया भाई? यहाँ पर केसरिया शीतल देव चौहान ने किया। शीतल देव चौहान, शीतल देव चौहान ने किया। जोहर, जोहर मैणा दे ने किया, मैणा दे ने किया, ठीक है। ये जालौर का शाखा कहलाता है, सॉरी सिवाना का शाखा कहलाता है। यहाँ समय यह सिवाना का शाखा कहलाता है, ठीक है। ये कहाँ का शाखा कहलाता है भाई? सिवाना का शाखा कहलाता है। पूरा का पूरा जो है इस समय क्या होता है, अब अलाउद्दीन खिलजी का इस दुर्ग पर अधिकार हो जाता है। इस दुर्ग पर अलाउद्दीन खिलजी का अधिकार हो जाता है और कमा इस दुर्ग को अलाउद्दीन खिलजी ने कमालुद्दीन गुर्ग को ही सौंप दिया। तो सौंप दिया भाई, कमालुद्दीन गुर्ग को ही सौंप दिया, उसका नाम बदलकर खैराबाद कर दिया। सिवाना दुर्ग को, सिवाना दुर्ग को अलाउद्दीन ने, अलाउद्दीन खिलजी ने, खिलजी ने कमालुद्दीन गुर्ग को सौंप दिया, कमालुद्दीन कमालुद्दीन गुर्ग को सौंप कर का नाम का नाम खेराबाद कर दिया, खेराबाद कर दिया। क्या कर दिया भाई? इसका नाम बदलकर खेराबाद कर दिया। ठीक है, तो ये विशेष रूप से ध्यान रखना, इसका नाम बदलकर क्या कर दिया? खेराबाद। किसके द्वारा? अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा। किसका? सिवाना का नाम बदलकर खेराबाद कर दिया। चलेगा, नेक्स्ट बात करते हैं प्यारे दोस्तों, अब जालोर का शाखा, और जालोर में क्या होता है प्यारे दोस्तों, चलिए जालोर का शाखा कब होता है? तेरह सौ ग्यारह। जालोर का जो शाखा है प्यारे दोस्तों किस किस के मध्य होता है, यहाँ पर क्या कंडीशन होती है? तेरह सौ ग्यारह में अलाउद्दीन खिलजी अपनी सेना लेकर आगे बढ़ता। अलाउद्दीन खिलजी की सेना यहाँ पर किस पर? जालोर के ऊपर आक्रमण करने के लिए आ जाती है, इसको घेर लेती है। घेर लेने के पश्चात यहाँ पर दैया सरदार बीका, और दैया सरदार बीका के कहा जाता है कि यहाँ पर क्या कंडीशन होती है कि दैया सरदार बीका जो नामक किसका, कानड़ का कौन था, सेनापति हुआ करता था, या इसका सेनापति हुआ करता था प्यारे दोस्तों। ये दैया सरदार बीका ये कानड़ जो है वो किसकी सेना में जाकर मिल जाता है? अलाउद्दीन खिलजी की सेना में जाकर मिल जाता है। और अलाउद्दीन खिलजी की सेना में मिल जाने के बाद प्यारे दोस्तों क्या होता है, दैया सरदार बीका पूरे के पूरे दुर्ग के राज बता देता है। राज बता देने के पश्चात इसको जालोर का शासक बनाने का प्रलोभन दिया जाता है अलाउद्दीन खिलजी की सेना के द्वारा कि आपको ये कानड़ के बाद आपको कहाँ का, जालोर का राजा बना दिया जाएगा। और कहा जाता है प्यारे दोस्तों क्या कंडीशन होती है, पूरे के पूरे राज खोल देता है। अब कंडीशन ये होती है कि शाम को तो घर जाता है ये व्यक्ति, और घर जाता है किसी को बताए नहीं बताए, अपनी बीबी को पूरी बातें बताती है। तो सारी दो चार दिन तक ये प्रोग्राम चला, और प्रोग्राम चलने के पश्चात पूरी की पूरी दुर्ग की सारी की सारी व्यवस्था कहा जाता है कि इसने अलाउद्दीन खिलजी की सेना को बता दिया। और अलाउद्दीन की सेना में कहा जाता है प्यारे दोस्तों क्या कंडीशन होती है, कंडीशन ये होती है कि जब इस दुर्ग को चारों ओर से घेर लिया, घेर लेने के पश्चात भी इसको सफलता नहीं मिली, इसको आक्रमण करने की, और आक्रमण करने की सफलता नहीं मिली तो कहा जाता है कि इस पे एक ही रात में दैया सरदार बीका की सहायता से क्या किया जाता है कि जालोर दुर्ग की पूरी की पूरी राय खरीद वाली है। तो राय का भाव रातों चढ़ा, ये ये कहावत किससे संबंधित है? जालोर दुर्ग से संबंधित मानी जाती है। अर्थात एक रात में अलाउद्दीन खिलजी ने पूरी की पूरी रात राय खरीद वाली और इसकी दीवारों की जड़ों में बो दी, आसपास इसकी दीवारों की जड़ों में बो दी और कहा जाता है जिससे यहाँ पर दीवारें जो है दुर्ग की दीवारें कमजोर हो गई और कमजोर जगह देखकर वहां पर तोड़ने में सफलता प्राप्त। ठीक है? अब दैया सरदार बीका अपनी पत्नी को एक दिन बता ही देता है कि तू रानी बनने वाली है और मैं राजा बनूंगा। क्या बनूंगा? तू राजा बनने, तू रानी बनने वाली है, मैं राजा बनूंगा। भैया अभी तक तो मैं एक दास की यानी कि एक सेनापति की पत्नी हुआ करती थी और अचानक से राजा कैसे बन जाओगे आप? बात ऐसी है कि मैंने कि अलाउद्दीन खिलजी से मिल गया कि और मिल जाने के पश्चात की जो जालोर पर अधिकार करने के पश्चात मेरे को यहाँ का राजा घोषित। प्यारे दोस्तों, उस वीरांगना ने की पत्नी, उस वीरांगना ने रात में सोते समय कहा जाता है, कुछ इतिहासकार तो कहते हैं कि थाली की किनौर से इसके टुकड़े टुकड़े कर दिए दैया सरदार बीका के, और उसकी तलवार से इसके टुकड़े टुकड़े कर दिए। किसने? इसने राजद्रोह किया था, राजा के खिलाफ विद्रोह किया था, द्रोह किया था, इस कारण अपनी उसी की पत्नी ने उसको टुकड़े टुकड़े कर दिए दैया सरदार बीका, क्योंकि इसने विश्वासघात किया था कान्हड़दे चौहान के साथ। प्यारे दोस्तों, जानकारी यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। अब बात करें तो यहाँ पर क्या कंडीशन होती है। जालोर का साका तेरह सौ ग्यारह में होता है। एक तरफ तो कान्हड़ दे चौहान, ठीक है, वर्सेज कौन? अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी, इसमें विजय किसकी होती है? अलाउद्दीन खिलजी की विजय, ठीक है। और जहां पर कान्हड़देव वीर गति को प्राप्त होता है, क्या होता है? वीर गति को प्राप्त होता है, ठीक है। यहां पर केसरिया किसके द्वारा किया जाता है? केसरिया कान्हड़देव के द्वारा किया जाता है, कान्हड़देव चौहान द्वारा किया जाता है। और जोहर कान्हड़देव की पत्नी के द्वारा किया जाता है। प्यारे दोस्तों का नाम मिलता है जेतल देव। क्या? जोहर, जोहर जेतल देव, जेतल देव के द्वारा किया जाता है। ये इसका इतिहास का साका कहलाता है। क्या कहलाता है ये? दुर्ग का साका कहलाता है। ठीक है मेरे दोस्तों, उसके पश्चात बात करें यहां पर विश्वासघात, इस समय विश्वासघात, विश्वासघात कर, विश्वासघात कर दैया सरदार बीका, दैया सरदार बीका अलाउद्दीन की सेना से जा मिला। अलाउद्दीन की सेना में जा मिला, सेना में जा मिला भाई अलाउद्दीन खिलजी में जा मिला दैया सरदार बीका। ठीक है, राजस्थान में कहा जाए यहाँ पर अलाउद्दीन खिलजी ने इसमें तोप मस्जिद का निर्माण करवाया था। किसने? सॉरी, यहाँ पर किसने? अलाउद्दीन खिलजी ने जालोर दुर्ग में, में अलाउद्दीन ने अलाउद्दीन ने खिलजी ने जालोर में तोप मस्जिद का निर्माण करवाया। जालोर दुर्ग में तोप मस्जिद तोप मस्जिद का निर्माण करवाया। ठीक है भाई, ये राजस्थान की प्रथम मस्जिद भी मानी जाती है, इसकी जानकारी हमें मिलती है। राजस्थान की प्रथम मानी मस्जिद मानी जाती है तोप मस्जिद, ये विशेष रूप से ध्यान रखना। ठीक है प्यारे दोस्तों, अब इस दुर्ग पर किसका अधिकार हो जाता है? जालोर दुर्ग पर अलाउद्दीन खिलजी का अधिकार हो जाता है। अलाउद्दीन खिलजी का अधिकार हो जाने के पश्चात प्यारे दोस्तों अलाउद्दीन खिलजी इसका नाम बदलकर जलालाबाद कर देता है। क्या कर देता है? जालोर दुर्ग का नाम बदलकर जलालाबाद कर देता है अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी जालोर का नाम बदलकर, जालोर का नाम बदलकर बदलकर जलालाबाद कर देता है। जलालाबाद कर दिया। जालोर का नाम बदलकर जलालाबाद कर दिया किसने? अलाउद्दीन खिलजी ने। ये विशेष ध्यान रखना है। जालोर जालोर का नाम बदल दिया और चित्तौड़ का नाम बदलकर खिजराबाद किया, सिवाना का नाम बदलकर खेराबाद किया और जालोर का नाम बदलकर क्या कर देता है? जलालाबाद कर देता है प्यारे दोस्तों। और ये चौहान वंश यहाँ का अंतिम रूप से समाप्त हो जाता है प्यारे दोस्तों। कहाँ का? इसकी मृत्यु के साथ ही अर्थात कान्हड़दे चौहान सबसे प्रतापी शासक माना जाता है। कहाँ का? जालोर का। और इसे इतना खतरनाक योद्धा था प्यारे दोस्तों, चुनौती दे डाली थी अलाउद्दीन की। ध्यान रखना प्यारे दोस्तों, वंश का संस्थापक माना जाता है, वंश का शासक माना जाता है। ठीक है, कौन? अलाउद्दीन की। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में प्यारे दोस्तों, आज के लिए इतना ही काफी। बहुत बहुत धन्यवाद प्यारे दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।